हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर 16 करने वाले हैं जिसका नाम है बचाव। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और इस वीडियो के आखिरी में इसके मैं questions answers भी दूंगा। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन, अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज मिल जाएंगे, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो हमारे चैप्टर का नाम क्या है, बचाव। तो देखो इस चैप्टर में हमें क्या बताया गया है कि अगर कुछ नेचुरल डिजास्टर, मतलब कि जैसे भूकंप, बाढ़ या सुनामी, ये सब अगर आए तो उस समय हमें अपना बचाव कैसे करना चाहिए, ऐसी स्थिति में हमें कैसे बचना चाहिए, वो चीज़ें हमें इस चैप्टर में बताई गई है। तो देखते हैं कैसे हमें बताया गया है, ओके। चलो पहले क्या, भूकंप। भूकंप मतलब क्या, जिसको इंग्लिश में हम अर्थक्वेक बोलते हैं। तो देखो अर्थक्वेक कैसे आता है और उस समय हमें अपनी बचाव कैसे करनी चाहिए वो यहाँ पे बताया है। कैसे देखो, पृथ्वी के भीतर चट्टानों की परतों के आगे पीछे खिसकने से धरती हिलने लगती है। देखो यहाँ पे क्या बोले, जो जमीन के नीचे जो चट्टान रहती है, अब बोले जो पत्थर रहते हैं जमीन के नीचे, तो जब वो आगे पीछे खिसकने लगती है तब क्या होता है, हमारी धरती हिलने लगती है। यही भूकंप है और इसी को क्या बोलते हैं, भूकंप, अर्थक्वेक यही होता है। ऐसे ही अर्थक्वेक आता है जब हमारे ज़मीन के नीचे जो चट्टान रहती है वो आगे पीछे घूमती है तो हमारी धरती हिलने लगती है, उसी से भूकंप आता है, ठीक है। आगे क्या है, इससे छत, दीवारें आदि गिरने लगती हैं। क्या बोल रहे हैं, इससे क्या होता है, जो छत होती है हमारी और जो दीवार होती है ये सब गिरने लगती है। आप यहाँ पे देख सकते हो कैसे देखो सारी चीज़ें हिल रही है। यहाँ से देखो बर्तन वर्तन गिरने वाला है, दीवार भी हिल रही है, यहाँ पे देखो बिल्डिंग गिरने वाली है भूकंप की वजह से। तो यही भूकंप में यही सब होता है जब बहुत ज़्यादा भूकंप आता है, ओके। अब आगे क्या बोले देखो, ऐसे समय में हमें तुरंत घर के बाहर खुली जगह में आ जाना चाहिए या मेज़, लकड़ी के तख्त के नीचे, दरवाजे के पीछे छिपना चाहिए। देखो क्या बोल रहे हैं, ऐसे समय में हमें क्या करना चाहिए, जल्दी से घर के बाहर हमें निकलना चाहिए और एक खुली जगह में चले जाना चाहिए। जैसे कि देखो ये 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 देखो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं कैसे ये जल्दी से घर के बाहर निकल के खुली जगह में चले गए। ऐसे हमें करना चाहिए जब ये अर्थक्वेक आए, जब भी भूकंप आए। या तो अगर हम घर के बाहर नहीं निकल पा रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए, किसी मेज़, किसी मेज़ के नीचे या तो लकड़ी के तख्त के नीचे, दरवाजे के पीछे छिपना चाहिए, ओके। जैस-, जैसे कि देखो ये आंटी आपको दिख रही है, तो देखो ये देखो ये मे ये जो मेज़ है इसके नीचे छिप गई है। और देखो ये अंकल, देखो ये जो दरवाज़ा है, आपको दरवाज़ा दिख रहा है, दरवाजे के पीछे देखो कैसे ये छिप गए, उसके नीचे बैठे हुए। तो इससे क्या होगा, अगर ऊपर से छत से कुछ समझ लो टुकड़ा, छत का टुकड़ा ये सब अगर टूट के गिरेगा तो डायरेक्ट इनके ऊपर नहीं गिरेगा, इस मेज़ पर गिर जाएगा और ये बच, बचे रहेंगे। उसी तरीके से अगर दरवाजे के जो नीचे बैठे रहेंगे तो यहाँ से भी देखो कुछ टूट कर गिरेगा तो ये देखो जो दरवाजे की लकड़ी है वो इन्हें बचाए रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें भूकंप में अपना बचाव करना चाहिए। अब देखो अगले पिक्चर की तरफ आते हैं। यहाँ पे क्या है, बाढ़। यहाँ पे हमें बाढ़ के बारे में बताया। बाढ़ मतलब क्या, फ्लड।
ओके, तो ये देखो कैसे बाढ़ कैसे आती है और इस समय हमें अपना बचाव कैसे करना चाहिए वो यहाँ पे बताया है। क्या है देखो, लगातार अधिक बारिश होने पर नदी नाले पानी से भरकर बहने लगते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे देखो कि जब लगातार बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो क्या होती है, जो नदी और नाले रहते हैं वो एकदम भर जाते हैं और उनमें से पानी निकलकर बाहर बहने लगता है। ओके, नदी के आसपास के गांवों, बस्तियों, इमारतों आदि में पानी भरने लगता है। तो क्या बोल रहे हैं, जब नदी से पानी बाहर निकलने लगता है, बहुत ज़्यादा पानी, बहुत ज़्यादा बारिश होने के कारण, तो क्या होता है, जो जो भी नदी के किनारे गांव होते हैं या बस्ती होती है, जो जो या जो भी इमारतें होती है, उन सब में पानी भरने लगता है। फसलें नष्ट हो जाती है, यही बाढ़ है। और पानी भरने से क्या होता है, जो फसल रहती है, जो खेत में फसल रहती है, वो सब नष्ट, वो सब बर्बाद हो जाती है और इसी चीज़ को हम बाढ़ बोलते हैं। ठीक है, इसी को हम बाढ़ बोलते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कैसे, देखो यहाँ पे गांव है और इस गांव में देखो बाढ़ का पानी पूरा भर गया है। लोग कैसे अपना बचाव कर रहे हैं। देखो ये जो ये लोग हैं, ये लोग अपनी गाय को यहाँ से खींचकर बाहर निकाल रहे हैं। और देखो ये एक बच्चा है जो अपने घर की छत पर खड़ा होकर चिल्ला रहा है। और देखो ये नाव से इसकी बचाव करने जा रही है। और देखो ये जो यहाँ पे एक अंकल है, सीढ़ी लगा के पेड़ पर ऊंची जगह पर बैठ गए हैं। ओके, तो सब लोग अपने अपने तरीके से अपना बचाव और दूसरों की हेल्प कर रहे हैं। तो आगे देखो क्या अभी, पानी के बढ़ने की सूचना प्राप्त होते ही हमें सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाना चाहिए। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि देखो क्या होता है, जब पानी, बारिश का जो पानी रहता है बढ़ने लगता है, बाढ़ आने लगती है, तो हमें एक सूचना दी दी जाती है। हमें क्या किया जाता है, एक अनाउंसमेंट होता है जिसमें हमें सावधान किया जाता है। तो जब भी हमें ऐसे कोई अनाउंसमेंट सुनाई दे, हमें तुरंत किसी सुरक्षित, मतलब हमें किसी सेफ जगह पर उसी टाइम पहुंच जाना चाहिए। ठीक है, अब आगे देखो क्या है हमारे लास्ट पिक्चर में, क्या है हमारा है सुनामी। सुनामी क्या होता है देखो, जब समुद्र की बड़ी बड़ी लहर आती है, बहुत बड़ी लहर आती है, उसे हम सुनामी बोलते हैं। और वो किस कारण आती है, कैसे आती है, यहाँ पे देखो बताया क्या है, समुद्र के तल में भूकंप आने पर ऊंची ऊंची लहरें उत्पन्न होती है। क्या बोल रहे हैं कि जो जब भी समुद्र के तल में, मतलब कि जब भी समुद्र के नीचे जब भी भूकंप आता है, जैसे हमारे पृथ्वी पर भूकंप आता है, ठीक है, तो हमारी सारी इमारतें, जो घर, ये सब रहते हैं, सब हिलने लगते हैं। लेकिन जब समुद्र के तल में, जब भी समुद्र के नीचे जो ज़मीन रहती है, वहाँ पर जब भूकंप भूकंप आता है तो ऊंची ऊंची लहर उठती है। उत्पन्न मतलब आप बोल सकते हो बनना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि समुद्र में जब भी, समुद्र के तल में जब भी भूकंप आता है, जब भी अर्थक्वेक आता है, तो ऊंची ऊंची लहरें बनती हैं, यही सुनामी है। क्या बोल रहे हैं, इसी को हम सुनामी बोलते हैं। अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, सुनामी की सूचना मिलते ही तटवर्ती प्रदेश में रहने वाले लोगों को तुरंत सुरक्षित स्थानों पर चले जाना चाहिए। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं देखो, सूचना मतलब क्या आप बोल सकते हो? वार्निंग। तटवर्ती है मतलब कि आप बोल सकते हो जो समुद्र के किनारे जो जगह है उसको बोलते हैं, ठीक है, समुद्र के किनारे की जगह। सुरक्षित मतलब सेफ स्थान मतलब जगह। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जब भी सुनामी की वार्निंग मिले तो जो भी तटवर्ती प्रदेश मतलब कि जो भी समुद्र के किनारे रहने वाले लोग हैं उन्हें तुरंत क्या करना चाहिए, किसी सेफ जगह पर चले जाना चाहिए। हमें समुद्र तट को पाट कर बस्तियां नहीं बनानी चाहिए। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि हमें जो समुद्र का किनारा रहता है वहाँ पर मिट्टी से वो जगह को पाट कर हमें वहाँ पर बस्तियाँ, वहाँ पर घर नहीं बनाने चाहिए। उससे क्या देखो नुकसान होता है, जब भी सुनामी आती है तो वो सारी बस्तियाँ वो सुनामी अपने साथ बहा कर लेकर चली जाती है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये देखो सुनामी कितनी बड़ी सुनामी आई है, तो आजू बाजू जो भी बस्ती जो भी बिल्डिंग ये सब है सब देखो पानी के अंदर समा गई है और यहाँ पे लोग डूब रहे हैं, हेलीकॉप्टर से बचाव किया जा रहा है। तो इसी कारण बोलते हैं कि हमें समुद्र के किनारे बस्तियाँ नहीं बनानी चाहिए, समुद्र के किनारे को पाट कर बस्तियाँ नहीं बनानी चाहिए। अब देखो आखिरी में क्या है, सुनामी के सुनामी की पूर्व सूचना देने वाले यंत्र आजकल विकसित हो रहे हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि देखो पूर्व मतलब क्या पहले, सूचना मतलब क्या वार्निंग, यंत्र मतलब क्या आप बोल सकते हो, टेक्नोलॉजी आप बोल सकते हो। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि सुनामी आने से पहले सुनामी की सूचना देने वाले यंत्र जो टेक्नोलॉजी है वो सब विकसित हो रही है, वो सब बन रही है। तो इससे क्या होता है, सुनामी आने से पहले ही हमें उसकी वार्निंग मिल जाती है और लोग सुरक्षित जगह पर, सेफ जगह पर चले जाते हैं और किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है, किसी की जान नहीं जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। आप पेन और बुक लेकर बैठ जाओ, साथ साथ में हम करते हैं, ओके। तो देखो यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है क्या है, देखो यहाँ पे पहला शब्दार्थ। फर्स्ट क्या है इसमें चट्टान। चट्टान मतलब क्या होता है, भारी और बड़ा पत्थर, ओके, जो पहाड़ का नहीं बड़ा सा एकदम पत्थर रहता है उसे हम चट्टान बोलते हैं। सेकंड क्या है, परत। परत मतलब क्या होता है, तह, स्तर, ओके। थर्ड क्या है, तुरंत। तुरंत मतलब क्या, फौरन। फोर्थ क्या आपको तख्त। तख्त मतलब क्या, लकड़ी का बना पलंग, ओके। अब आगे देखो क्या है, फिफ्थ में आपको क्या है, फिफ्थ में आपको बोल रहा है लगातार। लगातार मतलब क्या, बिना रुके हुए। सिक्स क्या है आपको बस्ती। बस्ती मतलब क्या, आबादी, कस्बा। सेवेंथ क्या है, नष्ट। नष्ट मतलब क्या, बर्बाद। उसका एट क्या, सुरक्षित। सुरक्षित मतलब क्या, जहां खतरा ना हो, मतलब आप बोल सकते हो सेफ। नाइन्थ क्या, तल। तल मतलब क्या, नीचे की सतह, ओके। टेंथ क्या है, तटवर्ती। तटवर्ती मतलब क्या, तट पर स्थित, मतलब कि किसी के किनारे पर स्थित, मतलब किसी किनारे पर बना हुआ, समुद्र के तट बोलते हैं ना, मतलब समुद्र का किनारा, ओके। अब आगे क्या है देखो आपको इलेवेंथ में क्या दिया गया है, पाटना। पाटना मतलब क्या, मिट्टी पत्थर से भरना, ओके।
आपने सुना होगा बोलते हैं तालाब को पाट दिया गया है, मतलब उसमें मिट्टी डाल डाल के उस, उस तालाब को पाट दिया गया है। ओके, ट्वेल्थ के आपको पूर्व, पूर्व मतलब क्या, पहले, ओके, बिफोर जिसका हम इंग्लिश में बोलते हैं। अब चलो प्रश्न नंबर टू में चलते हैं। प्रश्न नंबर टू में क्या बोल रहे हैं आपको, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। पहला क्या है, पाठ में किन प्राकृतिक आपदाओं का वर्णन है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि जो हमारा पाठ है जो हम पढ़े, इनमें की कौन सी जो नेचुरल डिजास्टर है उनके बारे में बताया गया है। तो उत्तर क्या है आपका, पाठ में भूकंप, बाढ़ और सुनामी प्राकृतिक आपदाओं का वर्णन है। क्या बोले, जो हमारा पाठ है उसके अंदर भूकंप मतलब अर्थक्वेक, बाढ़ मतलब फ्लड और सुनामी, ये सारे नेचुरल डिजास्टर के बारे, बारे में बताया गया है। ओके, अब देखो आगे क्या है, सेकंड में आपको क्या है, भूकंप आने पर क्या होता है। देखो आपके यहाँ पे पूछ रहे हैं कि जब भी भूकंप आता है तो क्या होता है, तो आप उत्तर में क्या लिखोगे, भूकंप, भूकंप मतलब क्या होता है, अर्थक्वेक। ओके, भूकंप आने पर घरों की छत, दीवारें आदि गिरने लगती हैं। क्या बोले, जब भी भूकंप मतलब अर्थक्वेक जब भी आता है तो जो घर की छत रहती है, दीवार रहती है, ये सारी चीज़ें गिरने लगती है, एकदम हिलने लगती है। थर्ड क्या है, लगातार अधिक बारिश होने पर क्या होता है। क्या बोल रहे हैं, अगर बहुत ज़्यादा बारिश मतलब बहुत ज़्यादा रेन हो तो क्या होता है। उत्तर क्या आपका, लगातार अधिक बारिश होने पर नदी नाले पानी से भरकर बहने लगते हैं। क्या बोले कि अगर लगातार मतलब कंटिन्यूसली अगर बारिश होती रहे तो क्या होता है, जो नदी और नाले रहते हैं भरकर वो उनमें से पानी बाहर आने लगता है। आपने देखा होगा अगर आपके घर के पास कोई नदी या कोई नाला होगा तो बारिश के टाइम का तो बहुत ज़्यादा बारिश होने से उनके अंदर का पानी बाहर आने लगता है। ओके, फोर्थ, फोर्थ क्या है, बाढ़ की सूचना प्राप्त होते ही क्या करना चाहिए। तो आपका उत्तर क्या है, मतलब कि जब भी बाढ़ आने वाली रहती है उससे पहले सूचना मिलती है ना कि आज कोई, जो भी समुद्र के किनारे या किसी नदी के किनारे नहीं जाना है, बाढ़ आ सकती है। तो देखो क्या करना चाहिए हमें उस समय। तो उत्तर क्या है, बाढ़ की सूचना प्राप्त होते ही सुरक्षित स्थान पर पहुंचना चाहिए, पहुँच जाना चाहिए। तो देखो क्या यहाँ पे बोले, जैसे ही हमें बाढ़ की सूचना मिले वैसे ही हमें सुरक्षित जगह पर पहुँच जाना चाहिए। अब देखो फिफ्थ क्या है आपको, समुद्र के तल, सॉरी समुद्र के तल में भूकंप आने पर क्या होता है। देखो क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो समुद्र का तल होता है अगर उसमें भूकंप आता है मतलब अर्थक्वेक आता है तो उससे क्या होता है, हमने पाठ में क्या पढ़ा है, उससे क्या होता है, सुनामी आती है। तो आप उत्तर में क्या लिखोगे, लिखोगे समुद्र के तल में भूकंप आने पर ऊंची ऊंची लहरें उत्पन्न होती हैं। क्या यहाँ पे बोले, अगर समुद्र में भूकंप आता है तो ऊंची ऊंची लहरें उत्पन्न होती है, ऊंची ऊंची लहरें पैदा होती है, जिससे क्या होता है, सुनामी आ जाती है। ओके, तो अभी देखो प्रश्न नंबर थ्री में आपको क्या दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे बोले आपको सही विधान के सामने सही का और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह लगाओ। क्या बोले, जो सही है विधान उसके सामने आपको राइट का टिक करना है और जो गलत यहाँ पे वाक्य है उसके सामने रॉन्ग का आपको साइन बनाना है। तो पहला क्या है, बाढ़ आने पर घर से बाहर निकल जाना चाहिए। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। बाढ़ आने पर हमें घर पर रहना चाहिए या तो ऊंची इमारत पर जाना चाहिए। ओके, सेकंड है भूकंप का, भूकंप का कारण अधिक बारिश है। क्या बोल रहे हैं कि जब भूकंप आता है, जब अर्थक्वेक आता है, उसका कारण क्या है, बारिश है।
ये गलत है। क्या है? ये रॉन्ग है। बारिश जब अधिक बारिश होती है तो फ्लड आता है, बाढ़ आती है, भूकंप नहीं आता है। भूकंप कब आता है? जब भी जो ज़मीन की जो सतह रहती है वो हिलती है तभी आता है। ओके, थर्ड क्या अभी आपको देखो, समुद्र तट को पाट कर बस्तियाँ नहीं बनानी चाहिए। क्या बोल रहे हैं? जो समुद्र के किनारे जगह रहती है उसे हमें पाट कर बस्ती मतलब कि घर नहीं बनाना चाहिए। तो ये सही है, क्योंकि वहाँ पर जब बाढ़ ये सब आती है तो बहुत नुकसान होता है, तो वहाँ पर रहना नहीं चाहिए। फोर्थ क्या, बाढ़ से फसलें नष्ट हो जाती है। क्या बोले, जब बाढ़ आती है, जब भी फ्लड आता है तो उससे फसलें जो खेत में फसल रहती है वो नष्ट मतलब बर्बाद हो जाती है, तो ये सही है। ओके, फिफ्थ क्या, भूकंप आने पर दरवाजे के पीछे छिपना चाहिए, तो ये सही है। हमने चैप्टर में पढ़ा है कि जब भी भूकंप आए दरवाजे के पीछे हमें छिप जाना चाहिए, तब हमारे सर पर जो पत्थर ये सब है नहीं गिरेंगे। ओके, अब आगे देखो क्या है आपको सिक्स में देखो लास्ट हमारा क्या है, बाढ़ से सुविधाएँ नष्ट नहीं होती, ये गलत है। बाढ़ से जो भी सुविधा है, जो भी चीज़ें हैं वो नष्ट हो जाती हैं, बर्बाद हो जाती हैं, तो ये गलत है। इसमें क्या बोला, नहीं होती है, तो ये गलत है। ओके, तो देखो अभी प्रश्न नंबर फोर में आपको क्या दिया गया है। प्रश्न नंबर फोर में आपको बोल रहे हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखो। तो पहला क्या है, भूकंप आने पर क्या करना चाहिए। क्या बोले, जब ये अर्थक्वेक आए, जब भी भूकंप आए तो हमें क्या करना चाहिए। उत्तर क्या है, भूकंप आने पर हमें तुरंत घर के बाहर खुली जगह में आ जाना चाहिए या मेज़, लकड़ी के तख्त के नीचे या दरवाजे के पीछे छिप जाना चाहिए। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जब भी भूकंप आए, जब भी अर्थक्वेक आए तो हमें तुरंत घर से बाहर किसी खुली जगह पर आ जाना चाहिए। अगर हम घर के बाहर खुली जगह पर नहीं आ पाते हैं तो हमें किसी मेज़, लकड़ी के तख्त या तो दरवाजे के पीछे छिप जाना चाहिए। इससे क्या होगा, हमारे सर पर पत्थर ये सब नहीं गिर पाएंगे। जो भी छत के पत्थर ये सब टूट के गिरने वाले रहेंगे वो मेज़ पे या तो लकड़ी का जो तख्त है उस पे, तो जो दरवाजे का फ्रेम है उस पे गिरेंगे, हमारे सर पे नहीं गिरेंगे। सेकंड क्या है, बाढ़ क्या है। अब देखो क्या बोले, जो बाढ़ आती है वो क्या है। तो आपको उत्तर कैसे लिखना है आपको, उत्तर में लिखना है लगातार अधिक बारिश होने पर नदी नाले, नदी नाले पानी से भरकर बहने लगते हैं। क्या बोले यहाँ पे, क्या बोले हैं कि जब भी लगातार बारिश होती है बहुत ज़्यादा तो जो नदी और नाले हैं उन पे, उनमें पानी बहकर पानी उनसे बाहर आने लगता है। नदी के आसपास के गांवों, बस्तियों, इमारतों आदि में पानी भर जाता है। क्या बोले कि जो भी नदी के आसपास के गांव होते हैं, बस्ती होती है, जो भी इमारत मतलब बिल्डिंग होती है, उसमें जाकर पानी भर जाता है। इस कारण फसलें नष्ट हो जाती हैं, यही बाढ़ है। और इसमें क्या होता है, जब भी बाढ़ आती है तो फसलें जो खेत में फसल रहती है वो भी नष्ट हो जाती है, मतलब बर्बाद हो जाती है। इसी को हम बाढ़ बोलते हैं। ओके, अब आगे क्या है देखो प्रश्न नंबर थ्री में आपको क्या बोल रहे हैं, क्या दिया गया है। तो देखो यहाँ पे आपको प्रश्न नंबर थ्री में बोल रहे हैं बाढ़ आने पर क्या होता है। मतलब क्या बोल रहे हैं, जब भी बाढ़ आती है तो क्या क्या होता है वो आपको बताना है। तो उत्तर क्या है, बाढ़ आने पर नदी के आसपास के गांव में पानी भर जाता है।
मतलब कि जब भी बाढ़ आती है तो जो भी नदी के आसपास गांव होता है, जो बस्ती होती है, उसमें क्या होता है, पानी भर जाता है। बस्तियां पानी में डूबने लगती हैं, इमारतों में भी पानी भर जाता है। और क्या होता है, जो भी बस्ती रहती है वो भी पानी में डूबने लगती है और जो इमारत मतलब अगर बिल्डिंग ये सब रहती है उस नदी के आसपास तो उसमें भी पानी जाकर भर जाता है। खेतों में पानी भर जाने से फसलें नष्ट हो जाती हैं और जो खेत रहता है उसमें पानी भरने से क्या होता है, वहाँ पे जो भी फसल रहती है वो भी नष्ट हो जाती है, मतलब बर्बाद हो जाती है। ठीक है। फोर्थ क्या अभी देखो, अभी यहाँ पे क्या है, सुनामी क्या है, सुनामी आने पर क्या करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो सुनामी होती है वो क्या है और सुनामी आने पर हमें क्या करना चाहिए। आपका उत्तर क्या है, समुद्र के तल में भूकंप आने ऊंची लहरें उत्पन्न होती है। यहाँ पे देखो आने से आपको आएगा, सिर्फ आने नहीं, ओके ऐसे आएगा। देखो आपको क्या रहेगा, समुद्र के तल में भूकंप आने से ऊंची लहरें उत्पन्न होती है। क्या बोल रहे हैं, जो समुद्र है उसके तल में मतलब उसके नीचे जब भी भूकंप आता है, जब भी मतलब अर्थक्वेक आता है तो उससे बड़ी बड़ी लहरें बनती है। उससे क्या होता है, यह सुनामी है। वही जो लहर बनती है बड़ी बड़ी, उसी को हम सुनामी बोलते हैं। सुनामी आने पर समुद्र के आसपास रहने वाले लोगों को तुरंत सुरक्षित स्थानों पर पहुंचना जा, पहुंच जाना चाहिए। क्या बोल रहे हैं कि जब भी सुनामी आए तो जो भी समुद्र के आसपास लोग रहते हैं उन्हें क्या करना चाहिए, तुरंत उसी समय किसी सेफ जगह पर चले जाना चाहिए, पहुंच जाना चाहिए। ओके, तो देखो अभी आपको फिफ्थ में क्या है, प्राकृतिक विपदाएं कौन-कौन सी हैं लिखो। देखो यहाँ पे आपको क्या बोल रहे हैं कि नेचुरल डिजास्टर्स कौन-कौन से हैं वो आपको लिखना है। तो आप उत्तर में क्या लिखोगे, भूकंप, बाढ़, अकाल, सुनामी, तूफान, बादल फटना, बिजली गिरना आदि प्राकृतिक विपदाएं हैं। मतलब कि क्या बोले, जो भूकंप मतलब अर्थक्वेक हो गया, बाढ़ हो गई, अकाल हो गया मतलब सूखा ये सब पड़ना कहीं, सुनामी हो गई, तूफान कहीं पर आना, बादल फटना, बिजली गिरना, ये सारी चीज़ें नेचुरल डिजास्टर्स में आती हैं। ओके, तो ये आप लिख सकते हो। अब देखो आगे के आपको प्रश्न नंबर पाँच में क्या दिया गया है। यहाँ पे बोल रहे हैं भूकंप, बाढ़, सुनामी में से किसी एक पर, किसी एक आपदा पर दस वाक्य लिखो। क्या बोल रहे हैं कि भूकंप, बाढ़ या सुनामी, किसी ये जो ये नेचुरल डिजास्टर है इसमें से किसी एक पर आपको दस वाक्य में कुछ लिखना है। तो चलो हम लिखते हैं भूकंप पर। ठीक है, तो भूकंप पर कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या आप लिखोगे, प्राकृतिक आपदाओं में भूकंप बहुत खतरनाक है। क्या बोल रहे हैं, जो भी नेचुरल डिजास्टर्स है उसमें सबसे ज़्यादा खतरनाक है भूकंप, अर्थक्वेक। कुछ सेकंड का भूकंप भारी तबाही मचा देता है। क्या बोल रहे कि कुछ सेकंड का ही जो भूकंप रहता है, अर्थक्वेक रहता है, उससे बहुत ज़्यादा तबाही होती है, बहुत कुछ बर्बाद हो जाता है। सैकड़ों मकान धाराशाही हो जाते हैं। क्या बोल रहे हैं कि भूकंप के दौरान कई मकान गिर जाते हैं, गांव शहर बर्बाद हो जाते हैं। और क्या बोले कि भूकंप में गांव और शहर बर्बाद हो जाते हैं।
देखते देखते सैकड़ों हज़ारों जानें चली जाती है। और क्या बोल रहे हैं, भूकंप में देखते ही देखते हज़ारों लोगों की जानें चली जाती हैं, क्योंकि भूकंप कुछ सेकंड का ही भूकंप कई इमारत गिरा देता है जिसमें कई परिवार रहते हैं। तो इसके लिए कुछ ही समय में बहुत लोगों की करीब करीब हज़ार लोगों की जान जा सकती है। भूकंप अचानक आता है, क्या बोल रहे हैं, भूकंप एकदम से अचानक आता है। ओके, इसके आने की ना ना कोई ऋतु होती है, ना कोई महीना, ना कोई दिन, यह किसी भी समय आ सकता है। क्या बोल रहे हैं, जो ये भूकंप है इसके आने का ना कोई ऋतु मतलब ना कोई मौसम होता है, ना कोई महीना होता है, ना कोई दिन हो सकता है, ये कभी भी किसी भी समय आ सकता है। इससे बचने इससे बचने का अभी तक कोई उपाय नहीं खोजा गया है। क्या बोल रहे हैं कि भूकंप से बचने का उपाय अब तक कुछ हमें नहीं मिला है। थोड़ी बहुत वार्निंग मिल जाती है, लेकिन बहुत सारी जगह ऐसे ही होता है कि भूकंप अचानक ही आता है, कोई वार्निंग भी नहीं मिल पाती है किसी किसी को, क्योंकि वैसा यंत्र अब तक एकदम सटीक यंत्र बना नहीं है जिससे भूकंप के बारे में पता लगाया जा सके। ओके, आगे क्या है, यह ऐसा हथियार है जिससे प्रकृति जब चाहे, जिससे प्रकृति जब चाहे तब कितना भी विनाश कर सकती है। क्या बोल रहे हैं, जो भूकंप है एक ऐसा हथियार है, एक ऐसा वेपन है प्रकृति का, मतलब नेचर का, जिससे वो जब चाहे जितना चाहे उतना विनाश कर सकती है, तबाही कर सकती है। आगे क्या है, विज्ञान को भूकंप आने की पूर्व सूचना देने वाले किसी यंत्र की खोज करनी चाहिए। क्या बोल रहे हैं कि विज्ञान मतलब साइंस को भूकंप आने से पहले, पूर्व मतलब पहले, पहले की जो सूचना मतलब वार्निंग जो दी, दी जाती है उसके लिए कोई यंत्र मतलब कोई टेक्नोलॉजी की खोज मतलब इन्वेंशन करना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि साइंस को भूकंप को भूकंप के आने से पहले उसकी वार्निंग देने वाला कोई यंत्र मतलब कोई टेक्नोलॉजी की खोज करनी चाहिए। ओके, तो यहाँ पे देखो हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आप इसे अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.